हाई एवरीवन वल्कम टो यूटीब चैनल ब्लैक डामेंड एक एंसील यारी नॉर्थन एक कोल फिल्ड लिमिटेट एक जो की एक मिनिरतन कमपणी है उसके द्वारा एक वैकेंसी निकाली गई है यह जो वैकेंसी है यह आप फ्रेंटिस पदो के लिए है तो उसके बारे मैं चर्चा करू से पहले मैं आपको कमपणी के बारे में थोड़ा सा जनकारी देता हूँ नॉर्थन कोल फिल्ड लिमिटेट एक मिनिरतन कमपणी है और कोल इंडिया लिमिटेट का कमपणी है कोल इंडिया लिमिटेट एक महारतन कमपणी है उसका एक सबसीडरी कमपणी है ज और एक disappointing बात इसमें ये है कि इसमें ITI वही candidate अपलाई कर सकते हैं जो उत्तर परदेश या फिर मध्य परदेश के किसी संस्थान से आई ट्रेड कॉर्स किये हैं मध्य परदेश और उत्तर परदेश वाले ही इसमें अपलाई कर सकते हैं कहीं और से की हैं जारकंट से या बिहार से या बंगाल से तो फिर आप इसमें अपलाई नहीं कर सकते हैं यह इसमें सपस्ट तोर पे लिग दिया गया है यह इसलिए लिखा गया है क्योंकि Northern केया है करो कि आपको कर सकते हैं तो एक ही करके मैं आपको पोश्ट के बारे में बताओंगा कि कौन-कौन से पोश्ट इसमें है जो आपको मागा गया है तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपका ट्रेनिंग की इस जगह पर होगा तो यह Northern कोल फिर्लिमिटेट सिंग्रेली कोलियरी जो है जो कि सिंग्रेली जिला में पढ़ता है मत्यप्रदेस का इस जेका पर आपका ट्रेणिंग सिचुएटेट होगा जिए अब आपको ट्रेनिंग करना पड़ेगा यहां पर कंपानी का जो रेजिस्टेशन नंबर है पोर्टल रेजिस्टेशन नंबर वह यहां पर दिया हुआ है कंपानी का तो यह भी आप देख सकते हैं और कौन-कौन सा ट्रेट का वैकेंसी है पहले म मैं यह बात आ देता हूं आपको तो एक वेल्डर का है जिसमें गैस वाले और एलेक्ट्रिक वाले दोना अप्लाई कर सकते हैं दूसरा जो है वह एलेक्ट्रिसियन का है तीसरा है फीटर का और चौथा है मोटर मैकेनिक का यह चार अलग-अलग ट्रेट का वैकेंसी निकाल यानि टूटल मिला के 1500 वैकेंसी है जो बहुत अच्छी ट्रेड अपरेंटिस की वैकेंसी है इसमें एक साल का आपका प्रसिचन रहेगा तो मोटर मैकेनिक का इसमें असपष्ट नहीं किया गया है कि कितना साल का होगा तो यह में भी आपका एक प्रोजेक्ट उसके लिए कावन सीट है और आधनिय पिछड़ा वर्ग जो भी सी कैटेग्री में आते हैं उसके लिए 15 सीट है अनुसुचित जाती यानि SC के लिए 14 सीट है अनुसुचित जंज आती यानि ST के लिए 20 सीट है और यहां पर कुछ PWD के लिए भी सीट रिजर्व रखा गया ह OL यानि 1 leg वाले जो हैं उसका 2 seat है और HH यानि hearing impaired यानि की जिनका सुनने में जिसको partially debt भी बोलते हैं सुनने में जिसका problem है उसके लिए भी 2 seat अलग से रखा गया है उसके बाद total मिला कि इसमें 100 seat है एक साल का अपका प्रसिचन है इसी तरह electrician की बात करें तो electrician में अच्छा खासा वैकेंसी है 254 seat स्रिप unreserved category के लिए है और OBC category के बात करें तो 75 seat है SC category के लिए 71 seat है और ST category के लिए 100 seat है और अगर बात करें 1 leg वाले तो उनका 10 seat है और partially depth वाले के लिए 10 seat है और total जब हम इसको चोड़ेंगे तो 500 seat है और इसका भी एक साल का प्रसिचन है फीटर की बात करें तो 406 seat है unreserved category के लिए 120 seat है OBC के लिए SC के लिए 114 है और ST के लिए 160 seat है बाकी 16-16 करके इसमें divide किया गया है 32 seat भी है इसमें total PWBD candidate के लिए और total अगर हम देखेंगे तो 800 seat है इसका भी एक साल का प्रसिचन है जो last seat है motor mechanic का इसमें 51 seat है unreserved category के लिए 15 है OBC के लिए 14 है SC के लिए और 20 है ST candidate के लिए तो चार जो है वो PWBD candidate के लिए है total मिला के 100 seat इसमें है अगर हम grand total की बात करें तो total unreserved category के लिए 762 seat है और OBC category के लिए 225 seat है अलग से SC के लिए 213 seat है और ST के लिए 300 seat है total अलग से कुल मिला अगर के 1500 seat की वेकेंसी है तो यह काफी अच्छी apprentice के वेकेंसी है तो इसमें जो UP वाले होंगे जो UP के किसी संस्थान से ITI किये है या trade वाला course किये है जो NCBT, SCBT वाला है मैं आगे बताऊँगा आपको या MP से किये है वो अपलाई कर सकते है और उनको बहुत अच्छा benefit मिलेगा क्योंकि इतना seat का वेकेंसी निकाला गया है इसमें आपको shortlist करने में आसानी होगा मतलब जादा तर chances से कि आपका हो अगर आप उस जगर से किये हुए है तो आगे मैं आपको बताता हूं कि क्या-क्या इसका eligibility criteria रखा गया है तो जो welder है चाहे वो gas वाले हो चाहे लेक्ट्रिक वाले हो अगर वो 8 पास है साथी साथ ITI किये हुए है यह चाहे वो आप NCBT से करें चाहें SCBT से करें UP और MP स्तित कि तो आप अप्लाई कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है एलेक्ट्रिसियन के लिए है टिक टेंथ पास होना चाहिए और साथी साथ ITI होना चाहे चाहे आप NCBT से करें अगेन वही टर्मसन कंडिशन है UPIMP से फीटर के लिए भी वही है कि टेंथ पास होना चाहिए साथी यह मेकेनिकल ट्रेड से मोटर मेकेनिकट्ड से से το सभी ट्रेड के लिए जो बेसिक एक के लिगए रहा गये है कि अगरा आप जेणरल का टेगरी ऑर उब फीसी का टेगरी से आते हैं तो आपका जो ट्रेड है यानि कि NC YT-स बेट्रेजीर अप्लाइकि किया है वही अगर आप दिव्यान केटेगरी में आते हैं यानि PWBD केंड़ेट में आते हैं या फिर अनुसूचित जाती जन जाती यानि SCST केटेगरी में आते हैं तो फिर आपको 45% आपका होना चाहिए ITI का संपूर मिला के average मैं बात करता हूँ कि जो लास्ट डेट इसमें है वो 36 2021 के एसाब से इसमें निरधारित किया जाएगा योग्यता आयू ये सब किच और इसमें PWBD केंड़ेट के लिए भी निकाला गया है तो उसमें भी कुछी reservation criteria दिया गया है आप इसको भी आच्छे पढ़ सकते हैं मैं इसका एक काम करूँगा मैं इसका PDF अपने टेलिग्राम ग्रूप में डाल दूँगा आप link description में होगा वहाँ से टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लेंगा वहाँ ये आपको मिल जाएगा आप वहाँ से डाउनलूड कर लेंगे माइनिंग हो या पावर सेक्टर हो उसके जितनी भी कंपनी निकलेगी उन सभी के लिए मैं अलग से वीडियो बना दोगा तो इसमें जो एज है वह यह होना चाहिए कि आपका minimum जो है वह 16 साल होना चाहिए और maximum जो है वह 24 साल होना चाहिए कम से कम उसके बाद एज लिमिट में छूट दिया गया है अपर एज लिमिट में जैसे अगर SCST है तो पांच साल का और इसी तरह से अगर ओभी से कैटेग्री के हैं तो तीन साल का और PWBD के लिए अलग लग से छूट दिया गया है उसमें अलग लग कंडिशन है जिसमें 10 साल तक से लिए 15 साल तक का छूट दिया गया है तो इसमें आप अप्लाई कैसे करेंगे इसके बारे मैं पहले आपको बताता हूं तो अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले अप्रेंटिस इंडिया डॉट वार जी यहां पे जो आ रहा होगा www.apprentice-sip यहां पे जो साइट आ रहा होगा www.apprentice-india.org.in इसमें आपको लॉग इन करना है और अगर आपने पहले से नहीं बनाया तो आपको यहां पर रेइस्टेशन करना पड़ेगा आप इसमें कैसे रेइस्टेशन करेंगे इसके लिए आप यूट्यूब में सर्च किजिएगा Apprentice Portal में कैसे रेइस्टेशन करें ऐसे में बहुत सारे वीडियो आज जाएगा उसमें आप क्लिक कर सकते हैं या फिर अगर आपको special dedicated वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं मैं इस पर वीडियो बना दूँगा उसके बाद यहां पर जाने के बाद आपक आपके online application करना पड़ेगा उस registration number को यूज करते हुए तो ऐसे करके आप अप्लाई कर सकते हैं अप्लाई करने से पहले आप अपने पास एक photo रख लेंगे स्कैन करके जो की six month के भीतर का होना चाहिए और खुद का signature रखेंगे उसके बाद आपका mother father का आपको structure रखना है अप्लूड करने के लिए उसके बाद ITI का माक्सिट चाहिए आईटिया का प्रमान पत्र चाहिए मत्तल्ब पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए डेटो बर्थ सर्टिफिकेट कर रूप में आप एट या टेंथ का जो भी अंग पत्र है उसमें अगर आपका अगर आपके पास है आधार कार्ड है जाती प्रमान पत्र का अगर आप लाब लेना चाहते हैं जाती का कास्ट का और बैंक खाता का वी बरन यह सब चीज को आपको स्कैन करके रख लेना है जब आप अपरेंटिस पोर्टल पर रेइस्टेशन करेंगे तो उसके बाद अप आपको बरने पड़ेगी देन आपको ncl के साइट में आके आप करकाना है फום को भरना इसमें इसमें एक बात यह हां कि masked के बारे मीश में क्लियरली नहीं कहा गया है को हैसा जब बिक कि शिटवेशन होता है किस्टैपन के बारे में क्लियरली नहीं रिखा जाता कि की दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा बस इतना लिखा जाता है कि अपरेंटिस सिप एक्ट जो 1961 है उसके तहद दिया जागा जैसे कि यहां पर नौ नमर पर लिखा हुआ है आवेदेक का स्वास्त प्रशिच्चु अभिधी नियम 1961 संसोधन सहित और NCL के ख़दानों में यह सब जितने चीजें लिखी है एक्ट लौ इसके अधार पर तो इसके अधार पर यह होता है कि जो एपरेंटिस एक्ट 1961 है और जो संसोधन किया गया था 2014 में और प्रशिच्चु जो सिच्चु नियम है 1992 का इन सभी को मिला के देखा साथ हजार रूपिया स्टाइपेंड पर मंथ देना चाहिए 2017 में इसका संसुधन किया गया था तो उसके एज़ापत आपको अगर इसमें क्लियरली लिखा हुआ नहीं है तो साथ हजार रूपिया पर मंथ आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा कंपनी के और से तो यह बह अप्रेंटिस करते हैं तो आपका बैके जो प्राइवेट कंपनी में आप अप्रेंटिस करने के बाद जाएंगे तो आपका वैलू थोड़ा बढ़ जाएगा तो मेरा सजेशन यही रहेगा आई टी वाले कंडिट का कि इसमें आपको अपलाई जरूर करना चीए थोड़ा डेफिनेटल अपलाई करना चीए अपलाई करने के बाद जो भी डोकुमेंट वेरिफिक्शन होता है वह आप करा लेजे उसके बाद आपको साथ जारूपया स्टाइपन भी इसमें मिल सकता है तो यह चीज़े आपको क्लियर हो जाएंगी साथ जारूपया स्टाइपन एक इसको सामको 5 बिश्यता क अप ओलनाइन अफ्लीकेशन कर सकते इसको अपलिकेशन करने के बाद आपको कोई हाड कॉपी बेजना नहीं आपको ओलनाइन अपलाई करना इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं लगता तो यह बहुत आच्छी जीजी है कि आपको कोई भी फीद किया है Facebook जॉइनने किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप फेस्बूक पेज को फॉलो कर सकते हैं और लाइक भी कर दीजेगा ताकि जब अगर आप पीडिए अगर आप टोटर करना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं तो मिलते हैं अगले किसी वडियो में तब तक के लिए कीप वाचिंग कीप सपोर्टिंग तil दैजिए ऐसे ही कोल सेक्टर और मेटल माइनिंग और पावर सेक्टर से रिलेटिड हर छोटी बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए वेकेंसी से अपडेट रहने के लिए हमार चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डानू वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे कीप वाचिंग कीप सपोर्टिंग तिल देन जैहन